इसलाम आपटों students, also you are fine at home. Students, आज भी हम लोग ने जो हैं इंग्लिज की नोटबूक का काम करना है और करना है परनाम. परनाम को यूज करके हमने sentences बनाने हैं. Make sentences using परनाम. हमारे वे परनाम कुन-कुन से होते हैं? आप लोगों को पता है हुगा परनाम का I, we, you, they, he, she, it. यह आप लोग के परणौन है आप लोग को जुबानी आने चाहिए I, we, you, they, he, she, it. अब हमने देखना है कि I के साथ M आता है, Is आता है या और आता है. इन में से हमने देखना है कि किस के साथ क्या आएगा? I के साथ हमेशा जो है वो M ही आएगा. जाम हम इसका sentence में इसका use करेंगे हम ज्यादा है तो इसके साथ आएगा R. U, U के साथ भी आएगा R. हम write करेंगे. D के साथ भी. E के साथ आएगा Is. She के साथ उसका helping up जो है वो भी Is. और इट के साथ भी Is. फर्स संटेंस में आते हैं I am एक साथ भी आएगा हम लिखेंगे. I am jumping. J, U, M, P, I, N, J. Jumping. Next is sitting. We are sitting. You are running. They are Rhyming. He is Rhyming. She is dancing. It is Rhyming. यहाप लोग की आजगी एसाइमेट है यहाप अपना लेम राइट करेंगे. आप लोगों अच्छे से याद करना कि परणॉम होते कौन-कौन से हैं. Okay, thank you. Allahafiz.